पिछले एपिसोड में आपने देखा कि संजना और संजीव बचपन के दोस्त होते हैं, लेकिन संजीव अपने मम्मी पापा के साथ विदेश चला जाता है। जिस दिन से दोनों बिछड़ जाते हैं और दोनों बहुत ही रोते हैं। ग्यारह साल बाद संजीव के बर्थडे वाले दिन संजीव के मम्मी पापा वापस आते हैं और संजना उन लोगों से मिलती है। लेकिन जब संजना को ये पता लगता है कि संजीव वापस नहीं आया तो वह टूट जाती है। अब आगे। संजना रोते हुए अपने कमरे का दरवाजा बंद कर लेती है और उसके मम्मी पापा उसके कमरे का दरवाजा खटखटाते हैं। अरे क्या हुआ संजना, तू तो मंदिर जाने वाली थी, रोते रोते वापस क्यों आई है?
बेटा गेट खोल, बता तो हुआ क्या है?
संजना कमरे से रोते हुए, कुछ नहीं मम्मी पापा, मुझे थोड़ा वक्त दो, अभी जाओ आप। अरे ऐसे कैसे जाएं, हुआ क्या है, रोते रोते क्यों आई है, तुम बताओ। तभी संजीव की मम्मी गौरी भी वहां पहुंच जाती है और उनके पीछे दरवाजे पर खड़ी होकर गीता को आवाज लगाती है। गीता। उसकी आवाज सुनकर गीता और गिरवर पीछे मुड़ते हैं और दोनों गौरी को देखकर काफी खुश हो जाते हैं और हैरान भी। गौरी तुम कब आई? फिर गीता और गौरी दोनों एक दूसरे के गले मिलती हैं। आज ही आए हैं, अब हम वापस आ गए हैं, कितना वक्त लगा दिया, ग्यारह साल, मुझे तो लगा अब तुम कभी नहीं आओगे।
हाँ बहन जी, सोचा तो हमने यही था कि आप नहीं आओगे।
अरे ऐसे कैसे ना आते, अपना देश तो अपना ही होता है। अब इनका यहाँ बिजनेस भी सेट हो गया है, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन हम तो जहाँ पहले थे वहीं हैं, ना कोई कमाई ज्यादा हुई है, ना ही कोई बिजनेस सेट हुआ है। कोई बात नहीं गीता, तुम्हारी बेटी से भी मिली मैं, बहुत ही सुंदर हो गई है संजना। अच्छा तुम मिल ली? ये तो मंदिर में संजीव के जन्मदिन के लड्डू बांटने जा रही थी, पर रोते हुए वापस आई है। हाँ मैंने देखा, यह लड्डू पर मेरे घर ही रखाई थी।
न जाने क्या बात हुई है।
गीता अब तो मैं समझ गई इसे क्या हुआ है, पर तू नहीं समझी। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। जब इसे पता लगा कि संजीव वापस नहीं आया है तो ये रोने लग गई। अच्छा वो नहीं आया? तभी गौरी संजना के कमरे का दरवाजा खटखटाती है। संजना बेटा बाहर आ जाओ, अब चुप हो जाओ। आंटी जी मैं ठीक हूँ, बस मैं आ रही हूँ। और तभी संजना दरवाजा खोलती है। यह भी कोई रोने वाली बात है भला? बस ऐसे ही आंटी जी, मुझे रोना आ गया था। हाँ हाँ मैं समझ सकती हूँ, तुम दोनों बचपन के इतने अच्छे दोस्त हो, लेकिन मैं तो तुम्हें चिढ़ा रही थी। क्या मतलब? और क्या तो, मुझे क्या पता था तुम ऐसे रोती हुई भाग जाओगी। इसका मतलब संजीव आ रहा है? नहीं, बट असल में आने वाला है, वह दो दिन में आ जाएगा। संजना ये सुनकर खुश हो जाती है और इसके बाद सब लोग आपस में बैठकर काफी देर तक बातें करते हैं। बातों ही बातों में पता लगता है कि अब गौरी काफी पैसे वाली हो गई थी। चलो गौरी, बहुत अच्छी बात है, तुम तो पैसे वाली हो गई हो। चाहे मैं कितनी भी पैसे वाली हो जाऊं, लेकिन तुम्हारे लिए अभी भी वैसी ही हूँ जैसे पहली थी। यह तो बहुत अच्छी बात है। और एक और बात करनी थी मैंने आप सबसे। हाँ हाँ बताना, बुरा मत मानना, लेकिन मैं सोच रही थी कि हमारी दोस्ती को हम रिश्तेदारी में बदल देते हैं। यह सुनकर संजना, गीता और गिरवर काफी खुश हो जाते हैं और हैरान भी।
बहन जी कहाँ हम और कहाँ आप?
हाँ यह तो है, कोई मैच नहीं है। और कमलेश भाई साहब तो कभी नहीं मानेंगे। मैं उनसे बात कर लूंगी। तू तो देख ही रही है संजना के दिल में कितनी चाहत है मेरे बेटे के लिए, और यह आज की नहीं बचपन की है।
हाँ गौरी, ये बात तो सच है। और जहाँ तक मुझे लगता है संजीव भी बहुत खुश होगा इस बात से।
लेकिन बहन जी, एक बार आपको संजीव से भी पूछ लेना चाहिए। आजकल बच्चे खुद की मर्ज़ी से भी करना पसंद करते हैं।
जी, मैंने तो मेरे मन की बात रख दी है। बाकी दो दिन में संजीव आ जाएगा तो मैं उससे भी बात करूँगी और उसके पापा से भी। इतना कहकर गौरी वापस अपने घर चली जाती है। दो दिन बाद संजीव के घर के बाहर एक लग्जरी कार आकर रुकती है, जिसमें से संजीव बाहर निकलता है। आ गया बेटा तू?
हाँ मम्मी, आना ही था।
चला इधर कमरे में, तुझे कुछ दिखाना है। तो गौरी संजीव को भी कमरे में ले जाती है, जहाँ पर संजना पहले से ही मौजूद होती है।
ये कौन है मम्मी?
तू बता कौन है?
मैं कैसे बताऊँ? मैंने इसे पहले कभी देखा भी नहीं है। कोई नई मेड है क्या?
छुप कर बदतमीज। यह सुनकर संजना को थोड़ा बुरा लगता है, लेकिन उसे लगता है कि शायद संजीव मज़ाक कर रहा है।
मुझे नहीं पता कौन है। बताना है तो बताओ। डोंट वेस्ट माई टाइम
अच्छा दिखने में कैसी है?
ठीक है, सुंदर है, पर मैं क्या करूँ? इस दुनिया में बहुत सी सुंदर लड़कियाँ हैं।
तूने पहचाना ही नहीं, और सबसे ज़्यादा तेरा इंतज़ार यही कर रही थी।
मेरा इंतज़ार, पर क्यों? मैंने तो इंतज़ार करने के लिए नहीं कहा।
संजना उठकर संजीव के पास आती है। तुमने तो मुझसे कभी भी नहीं कहा था, लेकिन मैंने तो बहुत इंतज़ार किया, पूरे ग्यारह साल।
मुझे लगता है मैं जानता हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल अच्छे से।
ठीक है, मुझे याद है, तुम संजना हो, है ना?
मुझे पता था कि तुझे भी याद होगा, तो तुझे अच्छी लगी ना ये? पसंद है ना?
अच्छी लगी मतलब? कहीं आप मेरी शादी वादी का तो नहीं सोच रहे?
हाँ बिल्कुल, सही समझा, यही सोच रही हूँ मैं। संजना ये सुनकर शर्मा जाती है। आप बात कीजिए, मैं चलती हूँ। ठीक है, मैं शाम को तुमसे मिलने आती हूँ। तो संजना वहाँ से चली जाती है।
क्या मम्मी, आप भी ना, मुझे इन सब में नहीं पड़ना।
तभी वहाँ पर कमलेश भी आ जाता है।
क्या बातें हो रही हैं? मम्मी उस संजना से मेरी शादी का कह रही हैं। क्या सोचना भी मत, अब ऐसे घर में रिश्ता जोड़ेंगे क्या? इतने बुरे दिन नहीं आए।
कैसी बातें करते हैं जी आप, ये दोनों बचपन के दोस्त हैं। आज हम अमीर हो गए तो उन लोगों को भूल जाएँगे क्या?
मम्मी, अब हमारा स्टेटस बदल गया है। हम लोग अपने बराबर का घर ही देखेंगे ना।
कैसी बात कर रहे हैं आप? विदेश जाने से आप दोनों के दिमाग पर कैसा असर हुआ है? इतना अभिमान अच्छा नहीं होता।
मुझे ये सब नहीं सुनना। मुझे तो शुरू से ही लोग पसंद नहीं है।
पर बुराई क्या है? कितनी अच्छी लड़की है। संजना कितना चाहती है हमारे संजीव को, और हमें क्या चाहिए?
मम्मी मम्मी, ये चाहत वाहत कुछ नहीं होती। स्टेटस होता है। उसकी हालत देखी, कैसे उसने सूट पहन रखा था। शक्ल अच्छी होने से क्या होता है?
कपड़े बदले भी जा सकते हैं, लेकिन दिल नहीं। वो तुझसे बहुत प्यार करती है। हर साल तेरे जन्मदिन मनाती है। ग्यारह साल से तेरा इंतज़ार कर रही है।
तो मैंने थोड़ी ना कहा था उसे ये सब करने के लिए।
हाँ तूने नहीं कहा, लेकिन वह तुझे चाहती है, इसलिए तो ये सब कर रही है ना।
मम्मी, प्लीज़, अभी तो मैं आया हूँ और आपने ये सब शुरू कर दिया।
अगर तू किसी और लड़की से प्यार करता है तो बता दे अभी।
नहीं मम्मी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा होता तो मैं बता देता।
तो फिर क्या बुराई है संजना में?
उनका लेवल, उनके पास पैसे नहीं है, स्टेटस नहीं है।
पहले तो हमारे पास भी पैसे नहीं थे।
मम्मी, ऐसे लोगों की सोच छोटी होती है।
तीनों आपस में बात कर ही रहे थे और वहीं पीछे कोई खड़ा था जो उनकी सारी बातें सुन रहा था। लेकिन वह शख्स था कौन जिसने यह सब सुन लिया था और आगे क्या होने वाला है, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ पिया अभिमानी के अगले एपिसोड तक।